स्माइल हन्या की मौत की गुत्थी सुलजने का नाम ही ने ले रही आखे स्माइल हन्या मारा कैसे गया सवाल सभी तरफ यही है एरान इस पर चुपे साधे हुआ है जांच की बात कह रहा है इसराइल जो है वो किसी तरह से कुछ कहने को तयार नहीं है उसने अभी तक इस हात् कि बात को स्विकार नहीं किया गया कि किसी तरह का हमला उनकी तरफ से किया गया या उनका इसमें हाथ है वो भी चुपी साधे हुआ है किस तरह से आगे बढ़ेगा बाच्चित करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी मयंक जुडगाए है मयंक जिस तरह से हानिया की मौत हुए अ अब तक वो कुथी सुलजी नहीं है, इरान इस पर कुछ नहीं कह रहा है, वो चुपी साधे हुआ है, जाच होगी, मिसाल की जहां तक बात आ रही है, कहा ये जा रहा है कि जिस इलाके में हन्या था, वहाँ पर इरान के बड़े डिफेंस के जो रिटार्ड ओफिसर्स थे, उनके क्वाटर थे, यानि कि बहुत सेव जगा थे, ऐसे में हत्या के कुथी सुलज नहीं रही है, आखिर क्या थियोरी सामने आ रही है शुलवाती तौर पर हन्या के? आपने बिल्कुल ठीक है, इसको लेके कई बड़ी सारी थे, जिसमें कई तो बहुत ही उल्जी होई है, जिसमें मैं आपको लेटेस्ट बताना चाहूँगा, नियॉर्क टाइम्स ने खबर चापी है, इस खबर के मुताबक, इसमाईल हनिया जिस गेस्ट हाउस में रुके ह हुए थे, वहाँ पर पहले से ही मुसाद के एजेंस ने जो है, वो एक्स्प्लोजिफ पहले से अंदर पहुचा दिया था, उन्हें पता था कि ये अगर राश्पती एरान के राश्पती के शपत गरंड में शामिल होने आते हैं, तो क्या एरान की नजदीकी और हनिया जिस जो इसमाइल हनिया थे, ये पहले भी दो तीन बार तेरान जा चुके हैं, और वो जब भी रुके तो वो इसी गेस्ट हाउस में रुके, ऐसा सोर्स के हावाले से पता चला है, तो मुसाद जो है वो पहले से जान रहा था कि अगर वो राश्पती के शपत ग्रेंड में शाम तेरान के गेस्ट हाउस में अगर आपको प्लांट करते हैं तो इसमें निश्चित रूप से या तो इरान के मिलिटरी या एडिस्टेशन में अंदर से को इसमें शामिल था झाल ता चाहने कुछ रूपत लुके हमास का कोई गड़ार जो है वो इस हनिया की मौत के पीछे ह रहा पर देखें पर आप अगर गेस्ट हाउस थे में अगर पर यह रहांदी आपप लुके हूए हैं अगर यहां एसमाइल हंया हुए हैं अगर यहां पर वपिज्चित हैं एक शवार होता तो इरान का मिजाल से इस्त्पहा हैं वो तुर्णत तुरण तबहा कर यहां जो बहुत बड़ा धमाका होता है अब तक यह साफ नहीं है कि यह मिजाइल अटक था इरान नहीं है कि किसी तरह के कोई गाइडेड मिसाइल थी जो वहां पर जाके गिरी है मतलब आप समझेए कि इतनी बड़ी हत्या हो गई है चारो तरफ हाकार मचा हुआ है युद जैसी सिती बन गई है लेकिन एरान फिर भी चुप है बिल्कुल बिल्कुल और सिस्फ एरान ही नहीं अब तो हमास भी एक कह रहा है कि वह इंतजार कर आए इस बात का कि इरान की तरफ से इस पूरे मामले की जाए और क्या रिपोर्ट सामने आती है अब इसमें जहां तक हमले की बात ह हुआ है वहाँ पर ये दोनों चीज थोड़ी से मुश्किल है कि इरान की तराजधानी तेरान में कोई मिजायल अंदर तक ट्रबल करके आ जाती है और इरान को पता ना चले राडार्स कैच ना करे एंटी मिजायल सिस्टम काम ना करे ये तो रहसम है सबसे बड़ा सवाल अब भी यही बना हुआ है कि ऐसे सिक्यारिटी जोन में और खास दोर पर हनिया जसतर से अपने आस पास पूरी सिक्यारिटी लेकर चलता था वो इरान का गैस था इतनी बड़ी चू कैसे हो गई लेकिन सबसे बड़ा सवाल मयंक यही है कि चुकि अब यह मौत की गुत्ती है इसको सुलजाने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है सभी देश अभी अपने आपको बिल्कुल थामे हुए चल रहे है कि जाच की बात आ जाएगी क्योंकि देखे अभी खमैनी को भी मैंने देखा उन्होंने का कि खून का बदला खून से लिया जाएगा मस्जिद के उपर लाल कलर का एक जंडा भी लगा दिया गया है यानि कही न कही इरान की तरह से संदेश दे दिया गया है कि इसको आप हलके में नहीं ले इरान पूरी तरह से हमास के साथ है आप देखें अगर पिछले तीन दिनों में तीन बड़े दुश्मनों को इस्राइल ने खतम कर दिया है इसमाइल हनिया के पे अटैक हुआ उनकी मौत हो गई उसके बाद मुहम्मद दाइफ जो कि हमास के मिलिटरी चीफ थे उनकी मौत हो गई अब एक याया सिनवर एक तीसरे नेता है हमास के जो पिछले साल जब अक्टूबर में इसराइल पे हमला हुआ उसमें जो तीन बड़े लोग शामिल थे उसमें जब तीसरे नेता एक बचे हुए है उनका नाम है याया सिनवर तो अब ये ऐसा कहा जा रहा ह इस्राइल उनको भी निशाना बना दे और एक दूसरी चर्चा बहुत जादा है कि भई अगला हमास का चीफ कौन होगा तो एक नाम सामने आ रहा है वो खालिद मशाल इनका नाम सामने आ रहा है यह हमास के बड़े नेता है और इनका यह सबसे जादा पॉपुलर तब हुए मुसाद के ज यह सब नेता हमला किया थी जाहिला एकूशल फ़या किगा थी जाहिला ईंजेक्शन लगए के बड़ने की तुक्षिश की गए इनका बच्छिए लाए लिए थे वट्यप की जिए अगले की अपुलर हो नेता हमास के आगे रहा है ऑगले नेखी चीफ की चाह इसे डामास और हभिए था एक रिष्भ हार, डीमिने आप एककर भी स्कुझाए. चारिव टेच आप टेच काफी जादा राट करता है। भीर करें, लाकर बनाकि अन्खता कि लिए राट करता है। देखनेक इसे फ़गंटे करें 60 कि वार्य है। तो अब ये पूरा जो मामला है ये बड़ा रूप लेता जा रहा है अब बस देखने की बात ये है कि क्या ये किसी जंग की तरफ जाता है या इसका कोई और सॉलुशन निकल के आता है तो अभी मामला जो है मिडल इस्ट में और काफी ज़्यादा टेंस्ट हो गया है और चुकि अमेरिका का रुख भी स्पेस पर्ष्ट कर लेना चाहेंगे क्योंकि देखे वहां पर राश्पती चुनाव होनी है और रिपब्लिकन और डेमिक्रिटिक पार्टी दोनों अपने तरिके से इसको किस तरह से देखती है अलाकि अगर कमला हैरस की बात की जाए जो र लग नहीं रहा है तो आप अमेरिका की पॉलिटिक्स पर भी इसका कितना असर और अमेरिका पर भी कितना दबाव आप देखते हैं इस इंसिडेंट के हल्या की मौत के बार बिलकुल बिलकुल आप थी कहरेगी चाहे जो बाइडन रहे हो या फिर कमला हैरिस हो इनका उतना ह प्रम जो है वो जादा एग्रेसिव रहे हैं हमेशा फिलिस्तीन के खिलाफ हमास के खिलाफ इसबुला के खिलाफ तो अब ये बड़ा देखने की बात है कि अमेरिका की चुनाव का क्या नतीजा सामने आता है उससे बहुत कुछ इस पूरे मिडलिस्ट का जो फेट है वो उ नजर बनाए हुए हैं हमारे साथ लगाता है आप चुड़े हैं